आमतौर पर माहवारी का समय दो से सात दिनों का होता है। अगर आपके पीरियड्स दो दिनों से कम चलते हैं या फिर सात दिनों से ज्यादा होते हैं तो ऐसा हॉर्मोन्स के कारण हो सकता है। ऐसे में जरूरी है कि आप महिला रोग विशेषज्ञ की सलाह लें। हल्के पीरियड्स जो सामान्य से कम समय के लिए हो, उसका कारण गर्भावस्था, तनाव या कोई बीमारी हो सकती है। कभी-कभी महिलाएं स्पॉटिंग को नोटिस करती हैं और इसे एक पीरियड समझ लेती हैं। हालांकि यह इम्प्लांटेशन की ब्लीडिंग भी हो सकती है और यह गर्भावस्था का प्रारंभिक संकेत है। गर्भावस्था के कारण पीरियड्स में उतार-चढ़ाव आ सकते हैं। अगर आपके पीरियड्स मिस हो गए हैं तो बेहतर है कि आप प्रेगनेंसी टेस्ट करें। वजन का बढ़ना या घटना। वजन में आए बदलाव के कारण भी पीरियड्स अनियमित हो सकते हैं। ओवर-एक्सरसाइज करने से शरीर पर बहुत अधिक शारीरिक दबाव पड़ता है और यह प्रवाह को बदल सकता है। तनाव। भावनात्मक तनाव आपके शरीर में बदलाव ला सकता है और आपके मासिक धर्म चक्र को प्रभावित कर सकता है। जन्म नियंत्रण। गर्भनिरोधक गोलियां पीरियड्स के उतार-चढ़ाव के लिए जानी जाती हैं। एक हार्मोनल गर्भनिरोधक का उपयोग करने या नॉन हार्मोनल विकल्प को चुनने से पहले डॉक्टर से सलाह लें। उम्र। बढ़ती उम्र और रजोनिवृत्ति का करीब होना आपके पीरियड्स के समय और ब्लीडिंग को प्रभावित कर सकता है। स्वास्थ्य समस्याएं। कुछ बीमारियां जैसे कि सर्विकल स्टेनोसिस और एशरमैन सिंड्रोम पीरियड्स के दौरान हल्का प्रवाह पैदा कर सकती हैं। स्त्री रोग विशेषज्ञ से बात करें यदि आप हल्के प्रवाह और गंभीर ऐंठन का अनुभव कर रही हैं।